देखिए, आज के टॉपिक में जो मुगल साम्राज्य का चैप्टर चल रहा है उसमें जितना भी बचा है मैं आज आपको कराने वाला हूँ और इसमें आपका उत्तर मुगल कालीन शासक भी करा दूँगा, ठीक है। तो ये आपका सारा समाप्त हो जाएगा आप पिछला मध्यकालीन इतिहास का। फिर आगे मैं कराऊंगा आपका आधुनिक इतिहास, ठीक है। तो ये मध्यकालीन इतिहास में आज समाप्त मैं इसको कर दूंगा, ठीक है। तो मुगल कालीन स्थापत्य पढ़ने वाले हैं। देखिए, मुगल कालीन स्थापत्य में अगर, अगर बात करूं जो बाब सबसे पहले इसमें बात आती है बाबर द्वारा क्या बनाया गया, ठीक है। तो बारह देखिए बाबर द्वारा की अगर बात करूं, बाबर के द्वारा, ठीक है, तो बाबर ने क्या क्या बनाया था? बाबर ने बनाई थी आगरा की जो मोस्ट है वही मैं आपको कराने वाला हूं, यानी कि आगरा की मस्जिद, ठीक है। तो आगरा की मस्जिद किसने बनाई थी? बाबर ने। उसके बाद अकबर के द्वारा अगर बात करूं, अकबर ने क्या बनाया? देखिए जो मोस्ट है एग्जाम्स में पॉइंट में पूछता है वही मैं आपको इसमें कराने वाला हूँ, ठीक है। यानी कि आगरा का किला, आगरा का किला, तो ये कहाँ है आपका? आगरा में, ठीक है। आगरा का किला कहाँ है आपका? आगरा में। और इसने बनाया जहांगीर का महल, ठीक है। अकबर ने क्या बनाया? जहांगीर का महल, जहांगीर का महल, जहांगीर का महल बनाया। और इसने बनाया था अकबरी महल, ठीक है। क्या बनाया? अकबरी महल, ठीक है। उसके बाद इसमें जो पूछता है, बात कर लेते हैं जहांगीर की, ठीक है। तो जहांगीर के द्वारा क्या बनाया गया? जहांगीर, देखिए जो मोस्ट है मैं आपको फिर बता दूं, वही मैं आपको करा रहा हूं, ठीक है। देखिए इसमें अभी अकबर के थोड़े से और हैं, उन्हें भी लिखवाता हूँ, ठीक है। तो ये तो उसने बनाए थे आगरा में, ये सारे कायम हैं आपके आगरा में। अब उसके बाद यहाँ पे अगर बात करूँ उसने फतेहपुर सीकरी में, तो ये भी आपका आगरा ही है, ठीक है। ये सारे आपके आगरा में ही हैं, ठीक है। ये तीनों आपके आगरा में ही हैं। अब यहाँ पे बात करूँ उसने बुलंद दरवाज़ा ही बनवाया था, ठीक है। क्या बनवाया था आपका? बुलंद दरवाज़ा, बुलंद दरवाज़ा, बुलंद दरवाज़ा, दीवाने आम, दीवाने आम, ठीक है, ये भी अकबर ने बनवाया था। दीवाने खास, दीवाने खास। और इसने बनाई थी जामा मस्जिद। क्या बनाई इसने? जामा मस्जिद।
जामा मस्जिद और जहांगीर महल, जहांगीर महल, जहांगीर महल बनवाया इसने। और इसने मरियम महल भी बनवाया था, ठीक है। क्या बनवाया था? मरियम महल। तो ये सारे जो हैं ये आपके, देखिए अगर इनकी बात करूं तो ये आपके फतेहपुर सीकरी में है, ठीक है। ये सारे तो आपके आगरा में हैं, ठीक है। तो ये आपके आगरा में है और ये आपके फतेहपुर सीकरी में है, ठीक है। ये कहाँ आपके? फतेहपुर सीकरी में, ठीक है, जो अकबर ने बनवाए थे। चलिए उसके बाद बात कर लेते हैं जहांगीर की। जहांगीर ने क्या-क्या बनवाया? ठीक है, जहांगीर की अगर बात करूं तो अकबर का मकबरा, ठीक है, अकबर का मकबरा, अकबर का मकबरा कहाँ है आपका? सिकंदरा में है, ठीक है। कहाँ पर है? सिकंदरा में है, ठीक है। तो इस चीज़ को नोट कर लें, जितना भी करा रहा हूँ सारा मोस्ट है। उसके बाद बात करते हैं शाहजहाँ की, ठीक है। शाहजहाँ ने क्या-क्या बनवाया? शाहजहाँ, देखिए शाहजहाँ ने दिल्ली में जामा मस्जिद, ठीक है, यानी कि जामा मस्जिद बनवाई आपकी, जामा मस्जिद। तो कहाँ पर बनवाई ये? दिल्ली में, दिल्ली में बनवाई, ठीक है। आगरा में लाल किला बनवाया, ठीक है, लाल किला कहाँ बनवाया? आगरा में, आगरा में लाल किला बनवाया। देखिए लाल किला आपका कहाँ है? दिल्ली में, ठीक है, सॉरी दिल्ली में आपका लाल किला, दिल्ली में ही लाल किला बनवाया। उसके बाद आगरा में जो बनवाया इसने मोती मस्जिद, ठीक है, मोती मस्जिद। तो मोती मस्जिद इसने कहाँ बनवाई आपकी? आगरा में, ठीक है, मोती मस्जिद और ताजमहल, ताजमहल तो ये कहाँ बनवाई इसने दोनों? आगरा में, ठीक है। तो ये जामा मस्जिद और लाल किला दिल्ली में शाहजहाँ ने बनवाया था, ठीक है। उसके बाद आता है आपका औरंगजेब द्वारा क्या बनाए गए, ठीक है। अब यहाँ पे जो मोस्ट है वही मैं आपको करा रहा हूँ, ठीक है। औरंगजेब, देखिए बात करूँ औरंगजेब की तो औरंगजेब ने मोती मस्जिद दिल्ली में उसका निर्माण कराया था, ठीक है। मोती मस्जिद, मोती मस्जिद।
कहाँ पर है आपका? दिल्ली में। जो शाहजहाँ ने बनवाई थी मोती मस्जिद वो कहाँ आपकी? आगरा में, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये एग्जाम्स में पूछ लेता है। चलिए उसके बाद इसमें बात करते हैं मुगल कालीन प्रमुख पुस्तकों की। मुगल कालीन प्रमुख पुस्तकें, मुगल कालीन प्रमुख पुस्तकें। देखिए जितना भी है मोस्ट है आपके लिए, पॉइंट सारे मोस्ट हैं, ठीक है। तो पुस्तक और उनके लेखक के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए पुस्तक है आपकी बाबरनामा या तुजुक ए बाबरी किस किसने लिखी, ठीक है। बाबरनामा, बाबरनामा, ठीक है, बाबरनामा या आपका कहें तुजुक ए बाबरी, ठीक है, तुजुक ए बाबरी। तो इसके जो लेखक हैं वो हैं बाबर, ठीक है। किसके द्वारा लिखी गई? बाबर के द्वारा। उसके बाद आती है हुमायूं नामा। हुमायूं नामा के लेखक कौन है आपके? गुलबदन बेगम, ठीक है। हुमायूं नामा, हुमायूं नामा के लेखक कौन है आपके? गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम। उसके बाद आती है आपकी ताजुल मासिर, ताजुल मासिर, ताजुल मासिर के लेखक कौन है आपके? हसन निजामी, ठीक है, हसन निजामी, हसन निजामी इसके लेखक हैं। उसके बाद आती है आपकी तबकात अकबरी, तबकात अकबरी, इसके जो लेखक हैं तबकात अकबरी के, इसके लेखक हैं निजामुद्दीन अहमद, ठीक है। कौन है आपके? निजामुद्दीन अहमद, निजामुद्दीन अहमद, ठीक है। उसके बाद आती है तारीख़ शेरशाही, तारीख़ शेरशाही, तारीख़ शेरशाही के लेखक हैं अब्बास खां शेरवानी, ठीक है, अब्बास खां शेरवानी, ठीक है।
उसके बाद आती है आलमगीर नामा, आलमगीर नामा। तो आलमगीर नामा के लेखक हैं मोहम्मद काजिम, ठीक है, मोहम्मद काजिम। ये हो गया। उसके बाद आती है कानून ए हुमायूनी, ठीक है, कानून ए हुमायूनी, इसके जो लेखक है वो हैं ख्वाद मीर, ठीक है, ख्वाद मीर, ख्वाद मीर इसके लेखक हैं, ठीक है। उसके बाद एक पुस्तक आती है नुस्खा ए दिलकुशा, नुस्खा, नुस्खा ए दिलखुशा, दिलकुशा, ठीक है। इसके जो लेखक हैं नुस्खा ए दिलकुशा के, ये है भीमसेन, ठीक है। कौन है आपके? भीमसेन, भीमसेन इसके लेखक हैं। उसके बाद में पुस्तक आती है एक सियार उल मुखरीन, सियार उल मुखरीन, मुतखरीन, ठीक है। जो इसके लेखक है वो हैं गुलाम हुसैन, गुलाम हुसैन इसके लेखक हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें आती है इकबाल नामा ए जहांगीरी, ठीक है, इकबाल नामा ए जहांगीरी, इसके लेखक आपके मोतमिद खां, ठीक है, मोतमिद खां। शाहनामा के लेखक कौन है आपके? इनायत खां, शाहनामा, शाहजहां नामा।
तो इसके लेखक हैं आपके इनायत खां, इनायत खां इसके लेखक हैं। उसके बाद चाहार चमन, चाहार चमन, चाहार चमन के जो लेखक हैं आपके, ये हैं आपके चंद्रभान ब्राह्मण, चंद्रभान ब्राह्मण, ठीक है, चंद्रभान ब्राह्मण। उसके बाद इसमें आती है आपकी फुताहुत ए आलमगिरी, फुताहुत ए आलमगिरी, जो इसके लेखक है वो हैं ईश्वर दास नागर, ठीक है, इसके लेखक कौन है आपके? ईश्वर दास नागर, ईश्वर दास नागर इसके लेखक हैं। उसके बाद आती है खुलासत ए तावारीख, ठीक है, खुलासत ए तावारीख, इसके लेखक आपके सुजा नारायण भंडारी, ठीक है, सुजा सुजान राय भंडारी इसके लेखक हैं, ठीक है। तो ये जो थी मुगल कालीन प्रमुख पुस्तकें थी जो मैंने आपको करा दी, ये आपकी मोस्ट हैं जो भी मैंने कराई हैं, इसी में से पूछता है, ठीक है। तो इनको आपको नोट कर लेना है। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप इसमें आसानी से इसको कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करने वाले थे जो आज के टॉपिक में उत्तर मुगल कालीन शासक कौन-कौन से रहे, ठीक है। तो यहाँ पे आज मैं इससे समाप्त कर दूंगा मध्यकालीन इतिहास को। जो आपके मोस्ट इसमें क्वेश्चन थे सारे मैंने इसमें अब तक कवर करा दिए हैं। उत्तर मुगल कालीन शासक, तो इसमें भी आपको मैं थोड़ा सा करा देता हूँ, जो आपका इसमें पूछ लेता है क्वेश्चन बन जाते हैं, तो ये भी आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो उत्तर मुगल कालीन शासक में एक था पहले, आप फिर आपका कौन आया, बहादुर शाह प्रथम, ठीक है, बहादुर शाह प्रथम, बहादुर शाह प्रथम। देखिए बहादुर शाह प्रथम जो रहा 1707 से, देखिए जो शासक उसके बाद 1707 में औरंगजेब के बाद यही रहा, ठीक है, बहादुर शाह प्रथम 1707 से 1712 ईस्वी तक, ठीक है, 1707 से 1712 ईस्वी तक। उसके बाद आया जहांदार शाह, ठीक है, जहांदार शाह, ये जो रहा, ये रहा आपका 1712 से 1712 से 1713 तक, 1713 ईस्वी तक। उसके बाद आया आपका फर्रुखसियर, फर्रुखसियर, फर्रुखसियर का जो कार्यकाल ये रहा आपका 1713 से 1719 तक, ठीक है, 1713 से 1719 ईस्वी तक, ठीक है। उसके बाद रहा रफ़ी उद-दौला, ठीक है। उसके बाद कौन रहा आपका? रफ़ी उद-दौला, रफ़ी उद-दौला। ये रहा आपका 1719 ईस्वी केवल, ठीक है, 1719 ईस्वी। उसके बाद आता है मोहम्मद शाह, ठीक है, कौन आता है आपका? मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह रहा आपका 1719 से 1719 से 1748, ठीक है, 1748 ईस्वी तक। देखिए इसमें इसकी इसमें ही एक आया आपका, इसके उसमें ही सत्रह सौ उनतालीस में, सत्रह सौ उनतालीस में जो रहा वो नादिर शाह का आक्रमण हुआ था, ठीक है। सत्रह सौ उनतालीस में क्या हुआ था? नादिर शाह का आक्रमण, ठीक है, नादिर शाह का आक्रमण, नादिर शाह का आक्रमण हुआ था, ठीक है, सत्रह सौ उनतालीस ईस्वी में। चलिए उसके बाद इसमें आता है आपका अहमद शाह। उसके बाद कौन आता है आपका? अहमद शाह। अहमद शाह जो रहा आपका सत्रह सौ अड़तालीस से सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक, ठीक है, सत्रह सौ चौवन ईस्वी तक। उसके बाद आता है आपका आलमगीर द्वितीय, आलमगीर द्वितीय, आलमगीर द्वितीय, आलमगीर द्वितीय रहा आपका सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ ईस्वी तक, ठीक है, सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ ईस्वी तक। देखिए सत्रह सौ छप्पन में और सत्रह सौ सत्तावन में अहमद शाह का अब्दाली का आक्रमण हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर इसको नोट कर लेना है एक चीज़ और, यहाँ पर सत्रह सौ छप्पन में, सत्रह सौ छप्पन और सत्तावन में, ठीक है, दिल्ली पर अहमद अब अहमद शाह अब्दाली का आक्रमण, ठीक है, में दिल्ली पर अब्दाली का आक्रमण। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, आलमगीर द्वितीय के समय दिल्ली पर अहमद शाह का आक्रमण हुआ था, ठीक है। उसके बाद इसमें आता है आपका आलमगीर के बाद शाह आलम द्वितीय, ठीक है। आलमगीर के बाद शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय। ये जो रहा शाह आलम द्वितीय सत्रह सौ उनसठ से सत्रह सौ उनसठ ईस्वी से अट्ठारह सौ छः ईस्वी तक, ठीक है। तो इसके समय बक्सर का युद्ध हुआ था, ठीक है। इसके समय में क्या हुआ था? बक्सर का युद्ध, यानी कि सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था बक्सर का युद्ध, ठीक है। सत्रह सौ चौंसठ बक्सर का युद्ध। तो ये भी आप यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। उसके बाद आता है अकबर द्वितीय, ठीक है। कौन आता है आपका? अकबर द्वितीय। देखिए अकबर द्वितीय की अगर बात करूं तो ये रहा आपका 1806 से अठारह ईस्वी तक, ठीक है। 1806 से अठारह ईस्वी तक, ठीक है, अकबर द्वितीय। उसके बाद दिल्ली पर जो शासक रहा वो रहा बहादुर द्वितीय जफर, ठीक है, बहादुर द्वितीय जफर, बहादुर द्वितीय जफर, ठीक है। ये जो रहा, ये रहा आपका अट्ठारह से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक, ठीक है, अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक बहादुर द्वितीय जफर, ठीक है, बहादुर शाह द्वितीय जफर। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है और इनको नोट कर लेना है, ठीक है। तो जितने भी देखिए मैंने टॉपिक कराया है सारे मोस्ट हैं, और मैंने मध्यकालीन इतिहास में आपका ये मुगल साम्राज्य था, मैंने सारा इसमें आपको करा दिया है, ठीक है। तो इससे समझ जितने भी क्वेश्चन बनेंगे आप उनको आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो मुगल साम्राज्य का मैंने इसमें आपका पूरा कंप्लीट करा दिया है बाबर से लेके अट्ठारह सौ सत्तावन तक, ठीक है। अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डाला हुआ है मैंने, वहाँ पर जाकर आप चैनल को यानी कि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और वहीं से मैं आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। अगर आप चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट टू पॉइंट मैंने इसमें आपको कराए हुए हैं और ये आपके लिए मोस्ट है।
तो इनको पॉइंट टू पॉइंट को नोट जरूर कर लें। अगर आपने इससे पहले क्लास नहीं देखी है तो उनको देख लीजिए, उसमें सारे मैंने इसमें करा दिया है पॉइंट टू पॉइंट, तो आप उसको वहाँ से भी कर सकते हैं और उसकी पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए कल मिलेंगे। कल का टॉपिक रहेगा हमारा आधुनिक इतिहास एवं स्वतंत्रता आंदोलन, ठीक है। तो कल के टॉपिक में वही पढ़ने वाले हैं। तो कल मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।